नमस्कार मित्रों, राशि रत्न कार्यक्रम में सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत है। मैं एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मिथिलेश पांडेय आज मिथुन राशि का वर्णन करता हूं। जनवरी मास में मिथुन राशि के लिए कैसा समय रहेगा? तो मित्रों, मिथुन राशि में चंद्र और राहु की युति लग्न भाव में है। यह माइंड को बड़ा फ्लैक्चुएट करेगा, क्या करूं क्या ना करूं, इस तरह की स्थिति को इंडिकेट करता है। माइंड व्यक्ति का काम नहीं करता और उल्टे सीधे सोच आदि आने लगते हैं। धन की स्थिति देखी जाए तो जो धन भाव के कारक ग्रह माने गए हैं उनकी स्थिति भी कुंडली में बहुत अच्छी नहीं दर्शा रही। ऐसे में व्यक्ति को खर्च की अधिकता रहना, धन की हानि, अकारण व्यय, आय से ज़्यादा व्यय कारक स्थिति को बना देता है। इसलिए बहुत सोच समझकर व्यक्ति को धन आदि के मामले में चलना चाहिए। नए कार्य का प्रारंभ इस समय करना बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा। नए कार्य पर खर्च करना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। तो इस समय जो पुराने काम हैं वहाँ वो करें, आपके लिए ठीक रहेगा। और ख़ासकर एडवाइजरी, कंसल्टेंसी अथवा कमीशन बेसिस कोई काम हो जाए, नौकरी आदि से कोई काम हो जाए तो उसे कर लें। और ख़ास करके बड़े प्रोजेक्ट आदि पर पैसे ना लगाएं, इसमें धन की हानि का योग दर्शाया है। विद्यार्थी जीवन के लिए जो पंचम भाव के कारक ग्रह शुक्र भाग्य भाव में है, उन्नति कारक प्रगति कारक है। इस समय अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, उच्च शिक्षा की प्राप्ति हो सकती है, शिक्षण क्षेत्रों में उन्नति और प्रगति का योग दर्शाया है। चूँकि मंगल छठे भाव में है, इसलिए व्यक्ति को पराक्रम बल बहुत ही अच्छा होता है। माता पिता का सुख, भाई बहन का सुख यह समय देता है और कुछ न कुछ प्राप्ति का योग भी इंडिकेट करता है। अर्थात पैतृक प्रॉपर्टी आदि की प्राप्ति अथवा माता पिता से, भाई बहनों से धन आदि की प्राप्ति का योग दर्शाता है। सप्तम भाव को यदि देखा जाए मिथुन राशि के हिसाब से तो सप्तम भाव के जो स्वामी हैं गुरु, सप्तम भाव में बैठे हुए हैं, बुध सूर्य के साथ बैठे हुए हैं। इस कारण से वैवाहिक पारिवारिक जीवन बढ़िया रहेगा, शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। विवाह से संबंधित कोई परेशानी आ रही हो तो यह महीना आपके लिए बहुत बढ़िया है। इसमें विवाह तय हो सकता है, विवाह होने के योग दर्शाते हैं। और यह समय पति पत्नी के आपसी सामंजस्य को बहुत ही मधुर करता है। संतान आदि के दृष्टिकोण से कोई व्यक्ति संतान की प्राप्ति की कामना से यदि जो है चाहे तो संतान के दृष्टिकोण से व्यक्ति प्लान बना सकता है, उसमें उसे सक्सेस होगा। और अष्टम भाव को यदि देखा जाए तो अष्टम भावाधिपति सप्तम भाव में है, धनु राशि में है। ऐसे में व्यक्ति को चोट लगने का भय इंडिकेट करता है, स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानी आती है और सम्मान प्रतिष्ठा ख्याति की हानि को करवाता है। व्यक्ति को इस समय कोई नए कार्य का प्रारंभ करना बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा। और जो भी खर्च आदि होते हैं, बहुत सोच विचार कर करना चाहिए। किसी व्यक्ति को पैसे लेने का, देने का, जुआ, सट्टा, लॉटरी, शेयर बाजार, इंटरेस्ट आदि में पैसे न लगाए। पैसे का लेन देन करना यह महीना बहुत ही नुकसान कारक माना गया है, तो पैसे का लेन देन ना करें। और कर्ज की स्थिति जो आदि बनती है तो उसमें व्यक्ति कभी-कभी कर्ज चुकाने के लिए और कर्ज को लेता है, ये स्थिति आपके लिए विपरीत कारक बनेगा, उसे दे पाना बहुत ही मुश्किल पड़ेगा। 24 जनवरी के बाद समय में परिवर्तन का योग इंडिकेट किया है और इस परिवर्तन के आधार पर उसमें जो रुके हुए काम हैं, पहले के आपके रुके हुए काम हैं, वो काम बनेंगे और जीवन में आप सफलता को प्राप्त करेंगे। तो मित्रों, ये मिथुन राशि के लिए जनवरी मास का बस इतना ही। आगे मिलते हैं। मित्रों, आप हमारे चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइटम को दबाएं ताकि हमारा नया वीडियो आपको प्राप्त हो सके और आप उसका लाभ उठा सकें।